मेरा नाम शर्शी सिंग है और मैं डॉक्टर राम उनोहरलोया इंस्टिट्यूट लखनव मैं कारिरत हूं और मैं समय डूटी पर हूं यह हमारा वार्ड है अब भी अभी मेरी एक स्टाफ नर्स हैं कि उन्होंने फोन किया और बताया कि हमारे भी इस्थिती है कि नर्सेश के लिए कोई स्विधा नहीं है इवन एन 95 मास्क तक नहीं है प्लेन मास्क एक मिलता है और गलफ्स है उसी से हम पेशेंट को हैंडल कर रहे हैं मेरा सबसे ये कहना है कि ये समस्या पूरे उत्तर प्रदेश में है सामान नहीं है नर्सेश के पास और उनसे कहा जाता है कि ऐसे मरीज जो स्वाइन फ्लू और कोरोना के पेशेंट हैं सस्पेक्टेड उनको हैंडल कीजिए पत्रकार बंदों से और जनता से देश की जनता से मेरा सवाल है कि हमें बेसिक चीजें प्रोवाइट क्यों नहीं की जा रही है और मना किया जा रहा है कि बोलिये मत ये क्या तरीका है आपका आप हमसे कोरोना पेशेंट सस्पेक्टेड हैंडल कराएंगे और हमें गलफ सिर्फ देंगे और एक प्लेन मास्क देंगे हम क्यों चुएं हम क्यों चुएं भाई रिस्क है सब जान रहें रिस्क है हम क्यों च सकते सब्सेब से पहले जरूरी चीजें होनी चाहिएं तो हमें क्यों सकती बताईये प्रोटेक्शन कीमृ Series कि मारे टोब हूं मेरा कर्मचारी की पृट्रेश महामंत्री हूं और मैं उत्तर्देशacterեश hé 구 विट्रमी प्रदेश महमन्तरी हों, मेरा हर कर्मचारी के लिधाई तू बनता है, मैं इसकी सुरच्छा के बारे में सोचूं। और हम से पहले तो सरकार को सोच ना चाहिए हूं, सरकारी कर्मचारी है। सबसे पहले तो इन्होंने यह देखिए कि नौकरियों को क्या टके टके पर कर दिया है कि 10,000, 7,000, 15,000 नर्से से काम करा रहे हैं मैडम क्या बताऊं पेंशन दे नहीं रहे हैं नौकरी सीक्योर नहीं ठेके पर नौकरियां हैं और इसके बाद आप सामान भी नहीं देंगे और अधीश्चर धमकी दे रहे हैं कि तुम्हें निकाल दूँगा ने तो तुम ऐसे ही काम करो वो बजट कहां जा रहा है हमें जानना चाहती हूं कि यह पत्रकार बंदू वास्तों में अपना कार्य करें हर अस्पताल से पूछा जाएगी कितना बजट मिला और क्या-क्या साम पूखिम में है तो ऐसी भी का बाद देता ऐसी भी क्या एथिक्स जब आप की सिंसेर्टी हमारे लिए कुछ नहीं है आप के अंदर इतना भी संबेदन शील्ट सभाव नहीं है कि आप हमें प्रोटेक्शन किट तो दे सकें तो हम अपनी नर्सेस को और कर्मचारी को कैसे कह सकते हैं कि तुम जाओ और मौत के मूँ में समाज़ो मेरा नैतिक दाइत्व यह गवारा नहीं करता कि मैं कहूं कि जाओ काम करो तो कृपया मानिस्वास मंत्री जी हमें पता है कि आप करंटाइन उसमें हैं क्योंकि वो जो कांड हुआ था बंबे से आई थी यहां पर करतों को चलता कर दिया कि जाओ कुरोना की सरण में जाओ तो उसका भी हम लोग हमें जब भुगते हैं तो भुगतेंगे करते हैं नौकरी आप में प्रोटेक्शन किट तो दीजिए उसके बिना मैं इसलिए कह रही हूं कि 24 घंटे तक हम लोगों को संसादन नहीं मिलेंगे तो हम लोग काम नहीं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे और नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप देखिए न टीवी में टीवी में जो घंटे शंग घडियाल बज रहे हैं और अभी यह भी फोन हमारे पास आया कि दीदी हमारा तो कही नामों निशान ही नहीं है कि कुछ नर्सुज ने भी कुछ किया या कर्मशार चाहिए अभी मैं यह वीडियो अगर पुरेस्तार में चलाओं आपको एक डॉक्टर सिंगल दिखाई नहीं पड़ेंगे इमर दिन सिमसिर बठे होंगे और हर वाड में कोई नों कोई नर्स होगी तो उसे मिलना चाहिए संसाधन डॉक्टर के पास हैं यह किट है उनके पा परस्नल प्रोटक्शन के लिए एकुपमेंट्स और किट दी जाए सनिटाइजर दिया जाए सफाई के सामान दिये जाएं तब तो हम काम कर पाएंगे मैं एक करमचारी नेता हो नर्सर नेता होने के कारण आपसा रिक्वेस्ट करनी हूँ कि देखिए आप लोग हमारा साथ दीजिए और मैंने ही सब के साथ मैंने भी आवाज उठाई थी जब चायना में मसला हुआ था कि सर्ट आप इसे कंट्री में आने ही ना दें और अगर मजबूरी है कि हमारे देश के लोगों को लाना आप लाईए तो सबसे पहले वहां के दूता वासमन को रखिए उसके ब हर एरपोर्ट पर एक 50 बेट का हॉस्पिटल खोल देते वहां पर जितने लोग आते उनको 15-15 दिन के लिए कॉरिंटाइन कर देते आप उसके बाजब निगेटिव होता तो वहां से निकालते तो पूरे देश में आज जो इंसान जूज रहा है इस समस्या से आप बताईए भाईयों बहनों कि उस ड़र का क्या जो सब के मन में समा गया है उसका कोई खामियाजना दे शकता है जो सब डरे जूए है आपको क्या हरा कसे बोगए है आप यहां मेरी जानना चली जाए सारे देश के नागरी आक चहट-पटा रहे हैं कि आप कैसे बचे क्योंकि चीजफ हुआ ह्षा 있는데 गिंसे वह तुरंद पता भी नहीं लगेंगे यह डर कि यह प्लीस दो हमने तुनоме डिया कि हमने नहीं दिया जिसने दिया है वह बोगत हिए भी यह जो छुब जाए गए जो उनको रोग सकते थे जितने भी लोग थे वो नहीं भुखतेंगे हम डॉक्टर नर्सेज भुखतेंगे हमारे करमसारी भुखतेंगे हमारे परामेडिकल स्टाफ भुखतेगा और जो पीडित है वो भुखतेगा आप थोड़ा सा चेत जाते अपने एरपूर्ट को सील कर देते आज यह हाल ना होता यह गलत हो रहा है और कि वो होस्पिटल में सामान बहुत ज़्यादा मात्रा में दे यह बाढर वाला कारक्रम अब नहीं चलेगा आप सुन लीजिये मुझे सब पता है कि बाड में सामान कितना इस्तेमाल होता कितना खा लिया जाता है यह नहीं चलेगा आप हमें दीजिये सामान चाहे जहां से दीजिये वरना हम काम नहीं करेंगे हमारे भी फैमली और बच्चे हैं कसम हमने ली है हम उनको क्यों मारें हम प्रपावित होंगे तो उन तक भी ये चीज़ें पहुंचेंगी हमें कोई हख नहीं है कि हम जन सेवा करने के लिए अपने परिवार को मौत के मुझ में डाल दें open hand से काम नहीं करेंगे open hand means की बिना पीपी केट के काम नहीं करेंगे नहीं करेंगे कॉर्ट बन किस्वी बन ऑफिसे बन डिपार्ट्रामट की डिपार्ट्मेट बन सबको पता है कि भीमारी लग जाएगी एर में किसी आधाल खुला है तो जो काम कर रहा है यह जान के काम कर रहा ए कि मौत के मुझ में जाना हुआ उस OSKA किट भी नहीं दो गे यह कृतनी दिजिस्कृस्टिंग है यह अमानवी है किसी से मत कहो यह गलत है हमारे नर्शेस को हमारे कर्मजारी को सब को दीजिए कर्मजारी गरीब है जीने का हग गरीब और अमीर सब का बराबर है किट सब के लिए मिलनी चाहिए सब के लिए मिलनी चाहिए और ये CSC, PSC में तो एकदम miserable condition की gloves तक नहीं है और नरसर से कहते हैं टेन करो दूर खड़े रहते हैं जाओ सुई लगाओ, काम करो करेंगी सामान तो दो बिना सामान की क्यों छुएंगी प्लीज प्लीज मानवता मत खोईए हम आपके साथ हैं हम चाहते हैं कि ये जो लंबे समय तक प्रिया चलेगी हम इसको समारने में सच्छम हों वो सच्छम कैसे हों हमें सामान तो देंगे आप संसादन उपलब्द कराईए और मेरा आप से ही निवेदन है हमारी नर्सेज बहुत कपेबल हैं बहुत डिवेटेड हैं बहुत ज़्यादा चमता रखते हैं काम करने की दददस घंटे बारा बारा घंटे वो खड़ी रगर काम करने वाली नर्सेज हैं तो कृपया आप उनको संसाधन तो उपलब्द कराईए हम इंकार नहीं कर रहे हैं लेकिन सबसे पहले हम अपने सुरच्छा करेंगे इसके बाद ही तो काम करेंगे इसके हमने ओथ ली है सरफ प्रोडुशन पहले करेंगे फिर मरीज को बचाएंगे सिंपल सा मामला है धन्यवाद सब की देशवासियों को नमस्कार करती हूँ और सब के खुशाली के लिए प्रास्परिटी के लिए और इस समस्या से निपटने के लिए उसमें उन्हों को शक्ती मिले इसकी प्रास्थना करती हूँ और सब कुछ अच्छा होगा लेकिन हमें नाम मत दो फिर देखे मैं कह रही हूँ नाम मत दो लेकिन कम से कम सामान तो दे दो अबर आपको लगता है पत्रकार बंदूं से मैं खास तोर से कह रही है जोनोंने टीवी में चैनल में खबरे चलाई है पत्रकार बंदू महोदे आपको लगता है कि नर्सेश का कोई value नहीं है इस चीजों को management करने में हमें बाहर कर दो frame से हमें भी high court की तरह सची वाले की तरह offices की तरह हमारे पाँ छुट्टिया हैं हमें हमारी please please request कर रही हूं सारी नर्सेश को छुट्टी दे दो और जितने भी लोग हैं जिनको आप समझ रहे हैं कि इनका योगदान है उनसे करा लो काम शंकनी घंटे घडियाल बजवाओ मैं भी बजाओंगी घंटा घडियाल घर में बैठकर आप से जादक तेज बजा दूंगी हमें छुट्टी दे दो हमारे सारी नर्सेश को मत दो साम कि योगदान सिर्फ उने उनकी छुट्टी दे दो फुट्टी मांग रही हूं यह सब चुट्टी के गभ्याट है वह है कि में पे हैं हमें सारी चुट्टी दे दो हमारे पास अर्ण लीव है बहुत सारी चुट्टियां है हमें चुट्टियां दे दीजिए हम नर्सें मत दीजिए आ पीपी किट मत दीजिए हमें चुट्टी दे दीजिए क्योंकि हमारा तुसमें नाम भी नहीं है कि योगदान है योगदान तो तो जो हर काउंटर पे नर्स बैठी है ना कम्स कंपने घर में जाके बैठी कि सबी कर्म सारी कि तरह हम भी बैठ जाएंगे पिर जो काम कर रहे हैं जो समझे जा रहे हैं कि हाँ बहुत काबल है वो समाल ने इपनी सारी व्यवस्ता नकिट दोगे